हेलो दोस्तों स्वागत हैं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल मिशन गौर्मेंट जोग पे जैसा कि हम आप हमारे चैनल पे हर्याना जीके का डेली टेस्ट ले रहे हैं जिससे कि आपको यह पता चल जाएगा कि आपको कितनी त्यारी है और आपको कितनी ओर त्यारी क में जाके आप टेस्ट दे सकते हो तो इसमें टोटल रोज की तरह 10 कोशन है वीडियो के एंड में आपको आंसर मिल जाएंगे आपने पहले आंसर नहीं देखने हैं पहले 10 के 10 कोशन ट्राइक करने हैं और उसके बाद मुझे कमेंट करके बताना है कि आपके कितने कोशन सही आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन आप लोग कमेंट नहीं करते हो कि आपको कितने आते थे पहले से कमेंट करने से आपको ज़्यादा चीज़े याद हो जाती है जो कोशन मैं पूछती हूँ आप उसको कमेंट में मुझे बताया करो कि इसका अंसर यह जो बचे कमेंट करना चाहते हैं वो बच्चे comment करिए बाकी जो भी बच्चे हमारी वीडियो देख रहे हैं और हमारे साथ बने हुए हैं और हमारी वीडियो को शेर करें उनका दिल से बहुत-बहुत ठायाक्यू जो चलिए शुरू करते हैं ऎमारा पहला Q. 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 Q पानिपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी और कोशन नमर टैन्थ है हर्याना का राजकिये पेडिया राजकिये व्रिक्ष कौन से हैं तो ही टोटल दस कोशन हैं बहुत इजी कोशन हैं दस-दस करके आपके टोटल आज 50 कोशन कवर हो चुकी हैं और बहुत इजली तोती है क्योंकि बहुत छोटा सा हर्याना है ज्यादा कोशन नहीं है याद करने वाले अगर आप डेली फोलो करोगे तो हर्याना जी के आपकी बहुत स्ट्रोंग हो जाएगी तो इन 10 में से आपको कितने ओलरेडी आते थे हैं आप मुझे बताना अगर आप लोग बताना चाहते हो तो अब इन 10 कोशनों के अंसर मैं आप लोगों को दिखा देती हूं कि इन 10 कोशनों के अंसर क्या है ये 10 कोशनों के अंसर है पहला कोशन क्या था हर्याना की परसिद बढखल जील कहां पे है तो ये कहां पे है फ्रीदाबाद में नेक्स्ट है साइना नहवाल का जनमकिस जिले में हुआ यह उवा था हिसार में। नेक्स्ट है परिनिती छोपडा का जनमकिस जिले में हुआ तो वो उवा था अमबाला। अगला कोशन है तो सरस्वती चिनी मिल कहां पर इंपकत है। अब एक कोशन आप लोगों से है कि हम मुझे बताओगे कि शीतला माता का मंदिर कहां पे है तो वो है गुरुग्राम में नेक्स्ट है हर्याना का रिद्या किसे कहा जाता है तो वो कहा जाता है जीन्द को नेक्स्ट कोशन है हमारा पानिपत की दूसरी एर्थ नमबर कोशन है राज्ये सरकार के सेविधानिक परमूख कोन होता है तो वो होता है राज्येपाल अपने देश में जो परमूख होता है राश्ट्रेपती और राज्यों में परमूख होता है राज्येपाल कोशन नमबर 9 है पानिपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी तो ये लड़ी गई थी 1556 में आप एक कोशन और है आपके लिए कि आप मुझे बताइए कि पानिपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी और लास्ट कोशन है हर्याना का राजकिये वरिक्ष कोन से है तो राजके वरिक्ष कोन से है पिपल मैंने आपको ये बताया था कि हमारा राजकिये हर्याना का राजके खेल कोन से है तो वो एकुस्ती हड्याना का राज्किय विरिक्स कौन से है पिपल राज्किय पक्षी कौन से है तो वहां पे था आपके पास काला तित्तर और राज्किय आपके पास एक और कोशन मैंने आपको बताये था राजकिये जो पशू था वो था आपके बस ब्लैक बग जिसको बोलेंगे काला हीरन तो ये कोशन मैंने आपको पिछे वाली वीडियो में टेस्ट के जरिये बताए थे तो एक कोशन के साथ आप रिवाइस करोगे तो तीन से चार कोशन आपके याद हो जाते हैं और टेस्ट नमबर फोर में मैंने लास्ट में आपसे कोशन पूछा था जो कि लैब अटेंडन में पूछा गया था कि सोनु निगम कहां से हैं तो सोनु निगम जो गायक है वो कहां से हैं फ्रीदाबाद से हैं तो ये टोटल आपके यहाँ पे 10 कोशन कवर हो जाते हैं जो कोशन मैंने पूछे हैं आप उनका कमेंट करिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेर करिए और मैंने एक और वीडियो भी अभी अपलोड करूँगी उस वो वीडियो भी आप देख लेना उस वीडियो में मैंने आपको ये बताना है कि हमारे 39 राजों में लोगसभा में राजेसभा में और वहाँ पे कितने जीले हैं ये पेपर के लिए बहुत इंपोर्टेंट हैं तो प्लिस लाइक, शेर और सब्सक्राइब थैंक यू